Welcome back to Excellence Point Classes. तो बच्चों आज का लेक्चर है क्लास एट्थ के लिए। आज हम चालू करने वाले हैं चैप्टर नंबर 11 क्लास एट्थ के लिए, जिसका नाम है mensuration. So without wasting any time let's get started. All right, so बच्चों चैप्टर स्टार्ट करने से पहले इसका एक बेसिक ओवरव्यू आपको दे देता हूं कि चैप्टर में करना क्या है हमको। तो बच्चों mensuration क्या होती है, एक मैथ्स की ब्रांच है जो कि डील करती है एरियाज और volumes of two dimensional and three dimensional figure. एक बार फिर से रिपीट करता हूं, it is a branch of mathematics that deals with the areas and volumes of two dimensional and three dimensional figure. यहाँ पे थोड़ा सा समझने वाली बात यह है कि जब भी एक फिगर टू डायमेंशनल होता है तो उसका वॉल्यूम हम नहीं निकाल सकते। वॉल्यूम का मतलब होता है कैपेसिटी ऑफ एनी सॉलिड। तो जब भी हम सॉलिड की बात कर रहे हैं तो उस शेप को थ्री डायमेंशनल शेप होना चाहिए। इसका मतलब टू डायमेंशनल फिगर्स में हम सिर्फ और सिर्फ एरिया कैलकुलेट कर सकते हैं, जबकि एक कोई भी थ्री डायमेंशनल फिगर का आप एग्जांपल ले लें, चाहे आप क्यूब ले लें, क्यूबॉइड ले लें, सिलेंडर ले लें, उनका आप वॉल्यूम भी निकाल सकते हैं। तो it is a branch of mathematics which deals with the areas and volumes of the figures. तो चलिए बेसिक फॉर्मुलेस को चालू करेंगे हम लोग यहाँ पे टू डायमेंशनल शेप के। तो बच्चों आइए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर में यूज होने वाले फॉर्मूले से। तो यहाँ पे आपके पास सबसे पहला फिगर स्क्वायर आता है। तो जैसा कि आप सबको मालूम होगा स्क्वायर की सारी साइड्स आपस में इक्वल रहती हैं। पेरीमीटर की बात की जाए तो पेरीमीटर क्या होता है, outer boundary of any figure. एक बार फिर से रिपीट करते हैं, outer boundary of any figure is called perimeter. तो पेरीमीटर जैसा कि आप सबको मालूम होगा चारों साइड इक्वल रहती है। फॉर्मूला क्या हो जाता है, फोर मल्टीप्लाई बाय साइड। एक बार लिख देता हूं फोर मल्टीप्लाई बाय साइड। यहाँ पे अब एरिया की बात करें तो किसी भी फिगर का एरिया क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ। एक बार फिर से length multiply by breadth. But यहाँ पे देखिए, यहाँ भी लेंथ साइड के बराबर है और ब्रेथ साइड के बराबर है, मतलब दोनों आपस में इक्वल हैं। तो क्लियरली हमारे पास यहाँ पे फॉर्मूला हो जाएगा साइड मल्टीप्लाई बाय साइड। लिख देते हैं यहाँ पे साइड मल्टीप्लाई बाय साइड। तो ये हमारे पास इसके एरिया का फॉर्मूला हो गया। अब देख लेते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारे पास फिगर है रेक्टेंगल। तो बच्चों रेक्टेंगल का पेरीमीटर क्या होता है, आप सबको याद होगा, two multiply by length plus breadth. तो यहाँ पे हम ब्रैकेट में लिखेंगे two multiply by length plus breadth, तो लेंथ प्लस ब्रेथ। तो ये हमारे पास इसके पेरीमीटर का फॉर्मूला हो जाता है। एरिया क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ। तो एरिया का फॉर्मूला यहाँ पे लिख देते हैं हम, लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ। तो ये इसका फॉर्मूला हो गया। नेक्स्ट है हमारे पास फिगर ट्रायंगल। कुछ लोग इसको जानते होंगे। तो बच्चों हमने यहाँ पे फॉर्मूले पढ़े हुए हैं पिछली क्लासेस में, एक बार फिर से रिवाइज करते हैं यहाँ पे। तो बच्चों ट्रायंगल का जब हमको पेरीमीटर निकालना पड़ता है तो पेरीमीटर क्या कहलाती है, आउटर बाउंड्री कहलाती है। तो बच्चों इस बाउंड्री में यहाँ पे आपको तीन साइड दिखाई दे रही होंगी। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या हो जाएगा, A B plus B C plus C A. मतलब ए बी, बी सी और सी ए की जो भी लेंथ होगी आप उसको ऐड कर देंगे तो आपके पास पेरीमीटर आ जाएगा। एरिया के यहाँ पे फॉर्मूला देखते हैं तो एरिया क्या होता है, half multiply by base, half multiply by base multiply by height. तो बच्चों ये इसके एरिया का फॉर्मूला हो जाता है। तीन फिगर हमारे पास और आ चुके हैं यहाँ पे। पहला फिगर है यहाँ पे सर्कल। तो बच्चों सर्कल के जब आउटर बाउंड्री की मैं बात करूंगा तो उसका फॉर्मूला यहाँ पे होता है टू पाई आर. एक बार फिर से बोलेंगे टू पाई आर. अब टू भी पता है, आर का मतलब रेडियस होता है, पाई का मतलब क्या होता है? तो बच्चों पाई एक ग्रीक लेटर है जिसकी वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर या तो फिर पाई की वैल्यू आप ट्वेंटी टू बाय सेवन, दोनों में से कोई एक वैल्यू यूज करेंगे जो भी आपको क्वेश्चन में गिवन होगा। एरिया की बात करें तो एरिया का फॉर्मूला होता है यहाँ पे पाई आर स्क्वायर. क्या फॉर्मूला होता है? Pi r square. यहाँ पे देखिए नेक्स्ट फिगर है आपके पास पैरेललोग्राम का। तो पैरेललोग्राम का जैसे कि आप सबको मालूम होगा पेरीमीटर हमको निकालना है तो अपोजिट साइड यहाँ पे इक्वल और पैरेलल होती है। तो अगर मैं फॉर्मूला बनाना चाहूँ तो ये हो जाएगा two multiply by A B plus B C. क्या हो जाएगा? Two multiply by A B plus B C, क्योंकि ए बी और सी डी की लेंथ बराबर है, सिमिलरली बी सी और ए डी की लेंथ बराबर है, तो रेक्टेंगल वाला फॉर्मूला यहाँ पे यूज हो सकता है। नेक्स्ट एरिया की बात करूं तो एरिया का फॉर्मूला यहाँ पे आपके पास आ जाएगा base multiply by height, base multiply by height. Next figure है आपके पास, ये न्यू फिगर है यहाँ पे, इसका नाम होता है ट्रपेजियम। तो बच्चों ट्रपेजियम के लिए सिंपली फॉर्मूला हम लगा देंगे सम ऑफ ऑल साइड्स। मैं लिख देता हूं यहाँ पे सम ऑफ ऑल साइड्स। तो यहाँ पे हो जाएगा A B plus B C plus C D और लास्ट प्लस डी ए। यहाँ पे इसके अगर मैं एरिया की बात करूं तो एरिया का फॉर्मूला होता है half multiply by sum of parallel side. तो बच्चों पैरेलल साइड क्या है यहाँ पे, A B parallel to C D है। यहाँ पे हो जाएगा A B plus C D multiply by height. तो हाइट को यहाँ पे हमने एच से डिनोट किया है। तो ये तीन फॉर्मूले और हो गए। नेक्स्ट फॉर्मूले देखते हैं, लास्ट थ्री फिगर्स देखते हैं बच्चों। तो नेक्स्ट फिगर है आपके पास रोम्बस। रोम्बस के पेरीमीटर की बात करूं तो रोम्बस के चारों साइड आपस में इक्वल होते हैं। तो जैसा कि हमको मालूम होगा चारों साइड इक्वल तो क्या फॉर्मूला होता है, four multiply by side. Area का फॉर्मूला न्यू है आपके लिए। एरिया का फॉर्मूला होता है half multiply by D one multiply by D two. तो बच्चों डी वन और डी टू क्या है देख सकते हैं डायग्राम में, इसकी डायगोनल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। नेक्स्ट फिगर सेमी सर्कल होता है। तो बच्चों सेमी सर्कल का पेरीमीटर क्या क्या काउंट करेंगे, सबसे पहले ये कर्व वाला पार्ट। तो बच्चों पूरे जब सर्कल की मैं बात करता हूं तो क्या होता है टू पाई आर, आधा हो गया तो क्या हो जाएगा बच्चों Half of two pi r, half of two pi r plus, बच्चों मैं डायामीटर वाला पार्ट भी नहीं भूल सकता, तो प्लस क्या हो जाएगा डी। अब देखिए टू से टू कट गया तो फॉर्मूला क्या बना, पाई आर प्लस डी, इसके पेरीमीटर का फॉर्मूला। एरिया के फॉर्मूले की बात की जाए तो पूरे सर्कल का आधा है, तो क्या हो जाएगा हाफ पाई आर स्क्वायर. क्या फॉर्मूला हो जाएगा, हाफ पाई आर स्क्वायर. और लास्ट फिगर आपके पास क्वाड्रेंट होता है, तो बच्चों क्वाड्रेंट की बात करूं तो एक रेडियस यहाँ, एक रेडियस यहाँ, तो मैं बोल सकता हूँ टू आर तो इसमें आएगा और इतना कर्व पार्ट। तो बच्चों ये क्या है, ये टोटल का वन फोर्थ है, तो टोटल का वन फोर्थ मतलब one by four of two pi r. काट देंगे आप वन ज़ा और टू ज़ा, क्या फॉर्मूला आपके पास बना, two r plus pi r by two, ये इसके पेरीमीटर का फॉर्मूला बन गया। एरिया की बात कर लेते हैं तो टोटल सर्कल का वन बाय फोर है, तो one by four pi r square, ये इसके एरिया का फॉर्मूला हो गया। हमने सारे टू डायमेंशन फिगर्स के फॉर्मूले कंप्लीट कर लिए हैं। अगले लेक्चर में आपसे मिलूंगा इसकी एक्सरसाइज के साथ। देखना ना भूलें Excellence Point Classes का अगला वीडियो। ऐसे ही प्यार बनाए रखें। Thanks for watching, have a nice day.